नमस्कार मित्रों, मैं Acharya Abhijeet Sharma आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल jyotish gyan में। मित्रों, कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति के पास धन चाहे कितना ही हो, किंतु तन जब तक स्वस्थ नहीं है वह धन किसी भी काम का नहीं होता। किसी भी व्यक्ति के स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का उस व्यक्ति की कुंडली में स्थित नवग्रहों से बहुत बड़ा नाता होता है और यही ग्रह यदि अनुकूल ना हो तो लाखों रुपया किसी भी व्यक्ति के स्वास्थ्य पर लगाने के पश्चात भी नहीं देखने को मिलते परिणाम। इसी बात को ध्यान में रखते हुए यदि आपको स्वयं या आपके किसी भी परिवार के सदस्यों को स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का करना पड़ रहा है सामना, तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा सटीक महा उपाय बताने जा रहा हूं जिसे आगामी समय में आने वाले होली का महापर्व पर यदि आपने कर दिया तो मेरा विश्वास मानिए 100% आयु योग में वृद्धि देखने को मिलेगी व स्वास्थ्य योग में देखने को मिलेगी पुष्टि। मित्रों, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि होली और दीपावली को हमारे सनातन धर्म में बहुत ही अधिक महत्वता दी गई है। जहां एक तरफ इन दोनों ही त्योहारों को हर्षोल्लास का प्रतीक माना गया है, तो वहीं तंत्र साधना के अंदर इन दोनों दिवसों के ऊपर ही तंत्र मंत्र टोना टोटका जैसे उपाय भी बहुत अधिक मात्रा में किए जाते हैं। और इन्हीं महा उपायों के अंदर से हमारे शास्त्रों में भी कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें यदि होली या दीपावली पर किया जाए तो 100% देखने को मिलते हैं पक्षकारी परिणाम। शास्त्रों में बताए गए ऐसे ही एक महा उपाय के बारे में आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, जिसे आपने पूर्ण श्रद्धा भाव से होली के दिन कर दिया तो 100% देखने को मिलेंगे स्वास्थ्य में वृद्धि। तो आइए जानते हैं कैसे करना है यह उपाय। होली के दिन सायंकालीन समय में आपको 100 ग्राम उड़द, 100 ग्राम तिल व एक जूट वाला नारियल लेना है। घर का जो भी सदस्य बीमार है उसकी लंबाई अनुसार एक काला धागा भी आपको लेना है। इन चारों वस्तुओं को जो भी व्यक्ति बीमार है उस व्यक्ति के ऊपर से 7 बार उसार कर पूर्व दिशा की तरफ अपना मुख कर कर एकाग्रचित्त होकर भगवान शंकर से प्रार्थना करें। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार है उनके नाम का उच्चारण कर कर प्रार्थना करें कि हमारे अमुक व्यक्ति के स्वास्थ्य योग में पुष्टि हो, आयु योग में वृद्धि हो, इनकी पीड़ा का शीघ्रता से नाश हो और इन्हें शीघ्रता से स्वास्थ्य में वृद्धि देखने को मिले। ऐसी कामना कर कर इन चारों वस्तुओं को होली के अंदर प्रवाह कर दें और बताई गई प्रार्थना को पुनः एक बार दोहराएं। आपके घर के जिस व्यक्ति का स्वास्थ्य खराब है उनका मन में ध्यान करते हुए 7 बार होलिका की परिक्रमा लगाएं और ऐसे मन में कामना करें कि प्रभु हमारे घर में रहने वाले समस्त जातकों के स्वास्थ्य में वृद्धि प्रदान करें। इन चारों वस्तुओं को अग्नि में प्रवाह कर कर 7 परिक्रमा लगाने के पश्चात जब आप अपने घर पर लौटे तो अपने हाथ पैर धो लें और अपने शरीर के ऊपर जल का प्रोक्षण करें। कुछ ही समय में आप स्वयं देखेंगे कि जिस भी व्यक्ति के निमित्त आप यह प्रयोग कर कर आए हैं उनके स्वास्थ्य में बहुत शीघ्रता से आपको वृद्धि देखने को मिल रही है।
मेरा विश्वास मानिए मित्रों, दिखने में ये बहुत साधारण और छोटे छोटे उपाय होते हैं, किंतु विशेष दिवसों पर यदि इन उपायों को किया जाए तो देखने को मिलते हैं 100% परिणाम। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कल ऐसी एक और रोचक जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।